हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज है 26 अगस्त 2021 और आज की इस वीडियो हम लोग 26 अगस्त के दैनिक रोजगार समाचार को देखेंगे। यहाँ पे आप लोग मुख्य खबरें देख सकते हैं, जैसे डाक विभाग में चार हज़ार दो सौ चौंसठ पदों पर भर्ती होने जा रही है उत्तर प्रदेश में। उसके बाद लखनऊ यूनिवर्सिटी की पीजी की प्रवेश परीक्षाएँ 6 सितंबर से स्टार्ट हो रही हैं। उसके बाद जो आंगनवाड़ी की भर्ती निकली थी कार्यकर्ता की, वो भर्ती निरस्त करने की मांग कर रहे हैं। उसके बाद चार जिले के आदिवासी एसटी में होंगे शामिल, एसटी का दर्जा दिया जाएगा। वो कौन-कौन से ज़िले हैं, इन सभी खबरों को अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे। उसके बाद UP BEd entrance exam result के बारे में बात करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली खबर यहाँ पे देख सकते हैं, ग्रामीण डाक सेवकों के चार हज़ार दो सौ चौंसठ पदों पर होगी भर्ती। ये उत्तर प्रदेश की भर्ती है। उत्तर प्रदेश डाक परिमंडल की ओर से ग्रामीण डाक सेवकों के लिए चार हज़ार दो सौ चौंसठ पदों पर भर्ती निकाली गई है। इनकी तैनाती शाखा पोस्ट मास्टर, यहाँ पे पोस्ट आप लोग देख सकते हैं, शाखा पोस्ट मास्टर हो गया, उसके बाद सहायक शाखा पोस्ट मास्टर हो गया, डाक सेवक के रूप में की जाएगी। तीन पोस्ट हैं। डाक अधिकारियों ने बताया कि आवेदक के लिए अर्हता दसवीं पास रखी गई है। कंप्यूटर संस्थान से दो महीने का बेसिक कोर्स होना चाहिए और साइकिल चलानी आनी चाहिए। इन पदों पर आवेदन की फीस सौ रुपये रखी गई है। वहीं महिलाओं और ट्रांसजेंडर एस सी के लिए फॉर्म जो है निःशुल्क है, ठीक है। उसके बाद है डाक विभाग पात्रों का चयन दसवीं में मिले अंकों के मेरिट के आधार पर करेगा। सिलेक्ट होने की सूचना मोबाइल पर मैसेज व ईमेल की से मतलब दी जाएगी। आवेदन के बाद अभ्यर्थी को रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा। आवेदन 22 सितंबर तक डाक विभाग के पोर्टल पर कर सकते हैं। इन पदों में उन्नीस सौ अट्ठासी अनुरक्षित है, उसके बाद दो सौ निन्यानवे ई डब्ल्यू एस की पोस्ट है, उसके बाद दस सौ तिरानवे ओ बी सी की है, सात सौ सत्तानवे एस सी और चौंतीस एस टी और तिरपन जो है दिव्यांगों की भर्ती के लिए है। अगर आपका टेंथ में नाइन्टी प्लस नब्बे प्लस परसेंटेज है तो आप लोग इस फॉर्म को भर दीजिए, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ठीक है। नाइन्टी प्लस आपका होना चाहिए दसवीं में। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो ये न्यूज़ आपको पसंद आया करे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी ही डेली एजुकेशनल न्यूज़ पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको एजुकेशनल न्यूज़ मॉर्निंग में मिलती रहे। अगली न्यूज़ हम देखते हैं, पीजी की जो प्रवेश परीक्षाएँ छः सितंबर से स्टार्ट हो रही हैं उसके बारे में हम लोग जानते हैं डिटेल में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लखनऊ विश्वविद्यालय पीजी की प्रवेश परीक्षाएँ छः सितंबर से, ठीक है, तेरह तक दो पाली में सुबह ग्यारह से साढ़े बारह, उसके बाद दोपहर तीन से साढ़े चार बजे तक होगी परीक्षाएं, नहीं होगी नेगेटिव मार्किंग। यहाँ पे देख सकते हैं लखनऊ विश्वविद्यालय के स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में दाखिलों के लिए प्रवेश परीक्षाएं 6 सितंबर से शुरू होंगी। विश्वविद्यालय ने बुधवार को प्रस्तावित कार्यक्रम जारी कर दिया है। छात्र विस्तृत कार्यक्रम और दिशा निर्देश विश्वविद्यालय की वेबसाइट डब्ल्यू डब्ल्यू ये वेबसाइट है, इसमें देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोग सब्जेक्ट वगैरह देख सकते हैं, प्रवेश परीक्षा कार्यक्रम देख सकते हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद स्नातक प्रवेश परीक्षा में बैठे अड़सठ फीसदी छात्र। उसके बाद यहाँ पे एक खबर और है, लखनऊ विश्वविद्यालय पार्ट टाइम पीएचडी में दाखिले एक सितंबर से शुरू हो रहे हैं।
अगली खबर हमारी है, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता की जो भी भर्ती निकली थी उसे निरस्त करने की मांग कर रहे हैं। क्यों निरस्त करने की मांग कर रहे हैं ये हम डिटेल में देखते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, निरस्त हो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता भर्ती। ईडब्ल्यूएस कोटे का आरक्षण दिए बगैर प्रदेश में चल रही आंगनवाड़ी भर्ती कार्यकर्ताओं की भर्ती प्रक्रिया पर उग्र महिला आंगनवाड़ी कर्मचारी संघ के अध्यक्ष गिरीश कुमार पांडे ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है। इसमें उन्होंने भर्ती को रद्द करने की मांग की है। संघ ने अपने पत्र में यह भी लिखा है कि इस भर्ती के संबंध में जारी शासनादेश में सपा सरकार द्वारा जारी प्रावधान को लागू कर दिया गया है। यही नहीं, आईसीडीएस में चयन समिति बनाने में भी केंद्र के दिशा निर्देश की अनदेखी की गई है। साथ ही ब्लॉक स्तर की जिम्मेदारी चयन समिति के स्थान पर जिला स्तरीय और गैर जिम्मेदार चयन समिति बना दी गई है। अवहेलना पर तीन माह की सजा का प्रावधान है। प्रदेश सरकार द्वारा जारा, जारी जो है गजट की अधिसूचना की धारा पाँच वन में यह भी प्रावधान किया गया है कि राज्याधीन किसी भी पद पर जाने वाली नियुक्ति में तो इसे निरस्त करने की मांग कर रहे हैं काफ़ी सारे लोग, क्योंकि इसमें ईडब्ल्यूएस कोटे का आरक्षण दिए बगैर जो है यह भर्ती निकल दी गई थी। अगली खबर हमारी, चार जिले के आदिवासी एसटी में होंगे शामिल। चलिए देखते हैं वो कौन-कौन से ज़िले हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एसटी का दर्जा मिलने से चार जिले के आदिवासी होंगे लाभान्वित। केंद्र सरकार के यूपी के चार और जिलों में आदिवासियों को एसटी का दर्जा दिए जाने के फैसले में दो लाख से ज़्यादा लोग लाभान्वित होंगे। इस प्रस्ताव को केंद्रीय कैबिनेट में हरी झंडी दे दी है। अब संसद में पास होने की प्रक्रिया पूरी होने के बाद यह कानून बन जाएगा। इससे वर्षों पुरानी मांग भी पूरी होगी। केंद्रीय कैबिनेट के प्रस्ताव के अनुसार यूपी के चंदौली हो गया, कुशीनगर हो गया, संत कबीर नगर हो गया और भदोही में रहने वाले आदिवासियों को भी अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी का दर्जा मिलेगा। ठीक है, तो ये चार जिले आप लोग देख सकते हैं। अगर आप इन चार जिलों से हैं, आदिवासी में आप लोग आते हैं तो आपको एसटी का दर्जा मिलेगा। ठीक है, और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं और सारी भी भर्तियाँ निकली हैं, जैसे मैनेजर सहित विभिन्न पद खाली हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। पदों का विवरण आप लोग देख सकते हैं। पदों की संख्या तीन सौ सैंतालीस है। आयु सीमा तीस से चालीस वर्ष, पच्चीस से पैंतीस वर्ष, बीस से तीस वर्ष। आवेदन शुल्क इसका आठ सौ पचास रुपये है। ऑनलाइन मोड इसका जो है ऑनलाइन लिया जाएगा, आवेदन लिया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप लोग इस वेबसाइट को चेक कर सकते हैं। शैक्षिक योग्यता वगैरह देख सकते हैं। आवेदन की अंतिम तारीख है तीन सितंबर। उसके बाद प्रशासनिक अधिकारी बनने का अवसर है new India insurance company limited में। ठीक है, पदों की संख्या है ती-, तीन सौ और अधिकतम आयु जो है तीस वर्ष है। और यहाँ पे ऑयल इंडिया लिमिटेड में भी पाँच सौ पैंतीस पदों पर जो है रिक्तियाँ हैं। यहाँ पे पदों का विवरण देख सकते हैं। फिटर हो गया, मैकेनिक हो गया, बॉयलर हो गया, अटेंडेंट हो गया, मशीनिस्ट हो गया, सर्वेयर हो गया। तो यहाँ पे तीस वर्ष इसकी उम्र है और आवेदन करने की अंतिम तारीख है तेईस सितंबर। आयकर विभाग में पाएँ नौकरी। यहाँ पे कुल पद हैं अट्ठाईस।
लास्ट खबर हमारी बचती है UP BEd entrance exam result के बारे में। देखिए बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम हो गया है और इसका जो रिज़ल्ट आएगा वो आएगा कल, यानी कि 27 अगस्त को, ठीक है। तो सभी लोग तैयार रहें, डॉक्यूमेंट्स वगैरह बनवा लीजिए, जैसे आपका आय हो गया, जाति हो गया, निवास हो गया। आय नया चलेगा, नया इसलिए चलेगा स्कॉलरशिप के लिए होता है, ठीक है। और ये सभी डॉक्यूमेंट्स जो हैं एडमिशन टाइम लगेंगे, काउंसलिंग में एक भी डॉक्यूमेंट्स आपके नहीं लगते हैं, तो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपके एडमिशन टाइम लगेंगे। काउंसलिंग में वो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जैसे आपका बैंक अकाउंट। बैंक अकाउंट आप लोग किसी का भी दे सकते हैं। बैंक अकाउंट इसलिए मांगा जाता है जैसे आप लोग काउंसलिंग करवाएंगे उसमें अगर आपको कॉलेज कोई भी नहीं मिलता है तो जो कॉलेज की फ़ीस रहेगी पाँच हज़ार एडवांस फ़ीस, तो आपकी उसी अकाउंट नंबर पे वो बैलेंस सेंड कर दिया जाएगा। और जब जैसे अभी नया अकाउंट मत खुलवाइए, इसलिए मत खुलवाइए क्योंकि जहाँ जब मान लीजिए आपका दूसरे ज़िले में एडमिशन हो गया, वहीं आपका कॉलेज हो गया, तो आपको वहीं खुलवाना पड़ेगा अकाउंट। जिस ज़िले में आपका कॉलेज रहेगा उसी ज़िले का अकाउंट आपका होना चाहिए। तो नया अकाउंट मत खुलवाइएगा। काउंसलिंग में किसी भाई बहन माता पिता किसी का भी आप लोग दे दीजिएगा अकाउंट नंबर, ठीक है। तो कल आपका जो है आ जाएगा। और काफ़ी सारे लोगों का अभी ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन का रिज़ल्ट नहीं आया है, तो काउंसलिंग की डेट बढ़ा दी जाएगी। जैसे पिछली बार भी डेट बढ़ाई गई थी इसकी, तो इस बार भी डेट बढ़ा दी जाएगी। और कल रिज़ल्ट आने दीजिए और इसका शेड्यूल आने दीजिए, मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा कैसे क्या कब होगा, कब रजिस्ट्रेशन करना होगा, कब चॉइस फिलिंग करना होगा, कब इसका अलॉटमेंट आएगा, ठीक है। तो सारी जानकारी आपको देता रहूँगा। और ऐसी ही डेली एजुकेशनल न्यूज़ पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको एजुकेशनल न्यूज़ मिलती रहेगी। Thank you. इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।